कभी ऐसा हुआ है मैम कि चीज़ें इधर से उधर?
चीज़ें उड़ती हुई देखे, इंसान उड़ते हुए देखे। ऐसे बहुत सारे तांत्रिक हुए हैं। एक टाइम के बाद जब वो मरे तो उनकी बॉडी से कीड़े निकले, बॉडी नहीं मिली, छोटे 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 छोटे, जैसे वो गोभी में लग जाते हैं ना कीड़े, वैसे कीड़े उनकी पूरी बॉडी में से निकले।
जी जी जी। काला जादू क्या होता है? काला जादू कैसे किया जाता है? काला जादू, और अगर आप पर किसी ने काला जादू कर रखा है तो उसको कैसे काटा जाता है? भूत, प्रेत, पिशाच, vashikaran, इन सब टॉपिक्स के ऊपर आज हम बात करेंगे। और आज हमारे बीच है famous astrologer doctor Trishla Chaturvedi ji. तो आइए उनसे बात करते हैं काले जादू पर। मैं बहुत महीनों से किसी को ढूंढ रहा हूँ जो black magic पे और तंत्र ज्ञान पे मेरे से बात बात कर सके।
मेरा फेवरेट टॉपिक।
तो black magic क्या है, क्या होता है black magic? क्योंकि मेरे हिसाब से तो मैजिक तो मैजिक है, वो ब्लैक कैसे हो जाता है या वो अच्छा कैसे हो जाता है, उसको थोड़ा सा आप बताइए प्लीज़।
सात्विक करेंगे तो वो वाइट है, गलत उद्देश्य से किसी गलत कर्म से करेंगे तो वो गलत है, मतलब वो तंत्र शास्त्र में आ जाता है। तंत्र भी सात्विक होता है।
अच्छा।
हाँ, तंत्र भी सात्विक होता है। तीन तरह की चीज़ें बताई गई हैं। एक सबसे पहली चीज़ जो बात बताई गई है वो बताया गया है आपको, <clears throat> मारण मोहन सुना है आपने?
मैंने मारन मोहन तो नहीं, मैंने मारक करके एक वो कोई सुनी है विद्या की वो, हाँ,
मारण, वो बेसिकली किसी को मारने के लिए यूज़ की जाती है, मारण विद्या जो होती है। लेकिन इसका भी अपना दो तरह का रंग है, वाइट और ब्लैक। ये क्यों सिखाई गई थी या क्यों लाई गई थी कि आप इस विद्या को यूज़ करके आप गलत चीज़ों का नाश कर सकते हैं, है ना। पर लोगों ने इसको कैसे यूज़ करना चालू कर दिया, किसी के लिए भी, मेरा वो मुझे बहुत परेशान कर रहा है, मारण क्रिया कर दो, कर दो। आपने देखा एक गुड़िया सी बनाते हैं, उसे सुई चुभोते हैं।
वूडू, वूडू बोलते हैं उसको आई थिंक वेस्टर्न लैंग्वेज में।
हम्म, हम्म, जी, वो हमारे यहाँ से स्टार्ट हुआ।
उसको हमारे यहाँ क्या कहा जाता है?
तंत्र विद्या में ही आती है वो, मारण विद्या में ही आती है।
तंत्र विद्या में आता है।
और जब उस गुड़िया को सुई चुभोई जाती है तो ऐसा कहते हैं कि जिस व्यक्ति के नाम का होता है ना, उसको भी वो सुई चुभ रही है। उसका पैर तोड़ा जाता है तो उसका भी टूट रहा है। पर ये जो है ये बहुत गलत है, ये नहीं करना चाहिए, इसलिए ये विद्या नहीं आई थी। हर चीज़ का ना हम, हम लोगों ने देखिए हर चीज़ का आ, फ़ायदा उठाना बहुत अच्छे से सीख लिया, गलत फ़ायदा,
गलत फ़ायदा, बुरी आदतें जल्दी लग जाती।
बुरी आदतें। तो कोई भी चीज़ है आप उसका यूज़ अच्छे पर्पस से करिए तो वो आपके लिए बहुत अच्छी, लेकिन अगर उसी का आप यूज़ बुरी चीज़ के लिए कर रहे हैं तो वो बहुत बुरा है। तो काला जादू वही है, गलत चीज़ गलत उद्देश्य से करने वाली चीज़ ब्लैक, और वही चीज़ अगर आप सही उद्देश्य से सही तरीके से करेंगे तो वो वही।
मैम जैसे अगर ऐसा सोचा जाए कि जैसे मैंने किसी के ऊपर करवाया, उसने मेरे साथ ऑलरेडी बुरा कुछ कर रखा है, मैंने उसके ऊपर करवाया, तो वो क्या होगा? वो black magic होगा या मैं अपने हिसाब से तो सही कर रहा हूँ कि मैं,
नहीं तो आप उसके ऊपर क्यों कराएंगे? अगर किसी ने आपके ऊपर कुछ करा रखा है तो आप उस चीज़ का काट करिए और अपनी एक प्रोटेक्शन वॉल खड़ा करिए। आपको उसके ऊपर रिपीट करने की क्या ज़रूरत है? फिर तो वो और आप सेम काम कर।
तो पता कैसे चलेगा कि अगर मेरे ऊपर black magic हो रखा है?
हाँ, बहुत सारे symptoms होते हैं।
उसके कुछ ऐसे साइंस होते हैं?
आपकी कुंडली भी बताती है, आपकी बॉडी लैंग्वेज भी बताती है, आपकी दिनचर्या भी बताती है। जैसे कि ऐसा व्यक्ति रात में ज़्यादा जागृत हो जाता है, ऐसे व्यक्ति का बिहेवियर चेंज हो जाता है, ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा खाना स्टार्ट कर देता है या बिल्कुल भूखा रहना स्टार्ट कर देता है।
जागृत हो जाता है।
ऐसे व्यक्ति के कलर चेंज होते रहते हैं बॉडी के, कभी आपको वो बहुत गोरा दिखेगा, कभी काला, कभी सांवला, ऐसे करके उसके रंग बदलते जाएंगे। दिन के हिसाब से उसकी चीज़ें आपको परिवर्तित होती हुई दिखाई देगी, उसके पास एक अजीब से स्मेल आने लगेगी।
ये मैंने भी सुना है कि बॉडी की स्मेल थोड़ी सी अजीब सी होती है।
हाँ, ऐसा व्यक्ति अपने हाथ और पैर की उंगलियों और अंगूठों के साथ बहुत अलग अलग तरह की चीज़ें करना स्टार्ट कर देता है। ऐसा व्यक्ति जो होता है वो नॉनवेज की तरफ बहुत अट्रैक्ट हो जाता है, दारू की तरफ बहुत अट्रैक्ट हो जाता है, मतलब गलत चीज़ों की तरफ बहुत अट्रैक्ट हो।
अच्छा।
ऐसे इंसान के अंदर वासना बहुत आने लगती है, उसको हर जगह सेक्स ही सेक्स दिखाई देता है बस, और कुछ नहीं, उसके दिमाग में चौबीस घंटे सिर्फ वही घूमता है। तो ऐसा जो व्यक्ति होता है ना, उसके symptoms बहुत अलग होते हैं, बहुत अलग से पता चल जाते हैं। आंखें, वो किसी पॉजिटिव इंसान के साथ आंखें नहीं मिला पाता, आंखों में आंखें डालकर बात नहीं कर सकता, बाल नहीं धोएगा, नहाएगा नहीं, यही खाया यही फेंक दिया। कुछ केसेस में तो आ, ऐसा तक देखा जाता है कि ऐसा व्यक्ति जो होता है ना, वो गंदी चीज़ों को खाना चालू कर देता है, लाइक टॉयलेट एंड ऑल।
तो ये साइंस है सारे जिससे पता चल सकता है कि किसी ने आपके ऊपर कुछ करवा रखा
हाँ, फिर आपकी कुंडली, आपकी कुंडली के अंदर ना इसमें से 90% symptoms आपके नेगेटिव ग्रहों के हिसाब से भी आपके साथ आ सकते हैं, ठीक है।
है। अच्छा।
तो फिर आपका देखना पड़ता है कि आपकी कुंडली के अंदर राहु अगर बिल्कुल परफेक्ट है, मंगल एकदम परफेक्ट है, शनि बिल्कुल ठीक है, मतलब थोड़ा थोड़ा नेगेटिव तो सब होते हैं, लेकिन इतना अथाह का अगर बुरा नहीं है तो फिर इसका मतलब कुछ गड़बड़ है।
कुछ ना कुछ गड़बड़ है,
फिर कुछ टेस्ट होते हैं जो हम पब्लिकली नहीं डिस्कस कर सकते।
बता सकते।
फिर कुछ टेस्ट होते हैं जो उनको बताए जाते हैं, कुछ यंत्र होते हैं जो उनके पास रखवाए जाते हैं जिससे वो चीज़ें तुरंत बोल पड़ती हैं। हाँ, तुरंत बोल पड़ती हैं।
बोल पड़ती है, मतलब वो यंत्र बोल पड़ता है या जो बुरी आत्माएं या जो
जो बुरी आत्माएं होती हैं या उस व्यक्ति के ऊपर कुछ करा होता है तो वो अपनी ओरिजिनल उसमें आ जाता है, तो वो बोलने लगता है कि मुझे मुक्त करो, मैं बहुत परेशान हूँ, इस तरीके से। मतलब आपको वो फिल्मों में बड़ा अजीब सा लगता होगा, लेकिन बहुत रिसर्च करते हैं वो लोग। ऐसी बात नहीं है कि वो सिर्फ नकली ही दिखाते हैं, बहुत रिसर्च करते हैं वो लोग। तो आपने देखा होगा वो ऐसे कुछ बना के उसमें नींबू रख देते हैं, नींबू सड़ने लगता है, वो नींबू के ऊपर कुछ कुछ डालते हैं तो सामने वाले का वो होता है, वो ऐसे से बाल फैला के जोर जोर से गर्दन हिलाने लगते हैं। ये ये सारी चीज़ें
जैसे जो बालाजी जो मंदिर है हनुमान जी का, वहाँ पे होता है।
वहाँ होता है, वहाँ होता है, वहाँ होता है।
I think कामाख्या टेम्पल में भी ऐसा
नहीं, कामाख्या में नहीं होता। एक सहारनपुर बालाजी मंदिर है गुजरात में, वहाँ होता है।
हम्म।
मेहंदीपुर बालाजी हमारे यहाँ होता ही है।
मेहंदीपुर में तो होता है।
बहुत सारे दरगाह हैं जहाँ पर होता है, जहाँ पर जाते ही इंसान के सारी चीज़ें बदल जाती हैं। गंगा नदी को पार नहीं कर पाती ऐसी चीज़ें, गंगा स्नान नहीं कर पाते ऐसे लोग।
अच्छा,
हाँ, वो गंगा जी का स्नान नहीं कर पाते, गंगा नदी पार नहीं कर पाते।
मतलब ये सिर्फ अगर उसके ऊपर कोई कोई प्रेत किसी ने छोड़ रखा है,
अगर कोई नेगेटिव एनर्जी छोड़ रखी है, भूत प्रेत पिशाचनी डाकनी शाकनी राक्षस जिन ब्रह्म राक्षस और ये भयंकर टाइप से, ये बहुत लंबी चौड़ी इनकी योनियाँ और इनकी बहुत सारी चीज़ बिल्कुल करना पड़ेगा।
इनके भी इतने टाइप्स हैं, मतलब काफी इसके इस इसके लिए एक अलग से पॉडकास्ट करना पड़ेगा।
मैंने अभी लास्ट एक छोटा सा किया था तो उसके अंदर काफ़ी कुछ बताने की कोशिश करी, तो लोगों का तो वही कंफ्यूजन, कोई ज्ञान दे रहा है ना तो उसके ऊपर संशोधन नहीं करेंगे।
लोग मानना नहीं चाहते ना मैम, क्योंकि आंखों से दिख नहीं रहा है।
पर बेटा हमने अपनी लाइफ के अंदर इतने लोगों को इस चीज़ से पीड़ित होते देखा है और घरों को उजड़ते देखा है। जवान बच्चे चले गए, एक भी घर के अंदर मर्द नहीं बचा, औरतें ही औरतें रह गई, वंश खत्म हो गए। ऐसी ऐसी चीज़ें देखी हैं होती हुई, रातों रात सब तबाह हो गया। बच्चों की शादियां नहीं टिक पा रही हैं, आगे वंश वृद्धि नहीं हो पा रही है, बच्चे हो रहे हैं तो विकलांग पैदा हो रहे हैं, लॉट्स ऑफ फिजिकल प्रॉब्लम्स।
तो मैंने ये भी सुना है कि <clears throat> जिस पे हो रखा है उसके साथ तो ऑब्वियसली बुरा चल ही रहा है, जो लोग ये करते हैं उनको भी बहुत हेल्थ इश्यूज रहते हैं। क्या ये सच है? मतलब अगर आपने किसी के ऊपर कुछ बुरा काला जादू किया है तो वो इफेक्ट आपके ऊपर भी आता है।
आप जब भी कोई गलत काम करेंगे, बुरी चीज़ करेंगे, तो डेफिनेटली वो कर्मा आपके ऊपर तो आना ही है ना, क्योंकि आप उसका भाग बन चुके हो। आप बहुत सारे ऐसे तांत्रिक हैं जिनका आप उठाकर एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने अपनी लाइफ के अंदर ये जितने बुरे कर्म करे हैं उनको एक बार के बाद उसका भुगतान करना पड़ा है। ठीक है, सबसे बड़ा तंत्र का ज्ञाता कौन इतिहास में?
मेरे ख्याल से शिव।
शिव जी तो भगवान हो गए।
अच्छा, इंसान मतलब ह्यूमंस में।
हाँ,
पता नहीं, आप बताइए।
रावण
हाँ।
महाज्ञानी, महापराक्रमी, सब कुछ था उसके अंदर, पर गलत चीज़ों के साथ आप काम करेंगे तो आपका परिणाम गलत होगा। सबसे बड़ी चीज़ तंत्र की उत्पत्ति ही वहीं, मतलब उन्होंने ही इस उसके अंदर तंत्र को सिखाना चालू करा। तंत्र शास्त्र वहीं से स्टार्ट हुआ एक तरीके से। शिवजी ने जिसको तंत्र अपने आप, माँ पार्वती जी ने और शिवजी ने जिनको तंत्र सिखाया वो रावण ही थे।
अच्छा।
हाँ, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ इफेक्ट करी। ऐसे बहुत सारे तांत्रिक हुए हैं, बहुत सारे, जिन्होंने तंत्र को जितने गलत तरीके से यूज़ किया, एक टाइम के बाद जब वो मरे तो उनकी बॉडी से कीड़े निकले, बॉडी नहीं मिली, छोटे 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 छोटे, जैसे वो गोभी में लग जाते हैं ना कीड़े, वैसे कीड़े उनकी पूरी बॉडी में से निकले, उनकी बॉडी ही नहीं प्राप्त हुई।
जी जी जी। तांत्रिक वर्ड को ही नेगेटिव कर दिया गया, जबकि तांत्रिक तो वो है जो तंत्र विद्या के बारे में
तांत्रिक वो है जो आपको इंस्टेंट इफेक्ट दे सकता है, तांत्रिक वो है। बहुत, माँ काली कोई गलत तो है नहीं, या माँ काली का पूजन तो गलत नहीं है, पर हर तांत्रिक माँ काली का ही पूजन करता है शक्तियों को प्राप्त करने के लिए, क्योंकि वही है शक्तियों का सबसे बड़ा गढ़, वहीं से शक्तियां सबसे ज्यादा प्राप्त होती हैं। ठीक है, तो आप करते हो क्रिया उनको प्राप्त करने के लिए। मैं आपको बीच में यही चीज़ बता रही थी, तीन तरह की सिद्धियां हम जो है तीन तरीके से कर सकते हैं, जिसके अंदर एक मारण होता है, जो मारण ये सब कुछ किया जाता है। एक इसके अंदर तारण होता है, तारक।
किसी को बचाने के लिए,
हाँ, तारक। तो तारक क्या है? तारक वो है जो ईश्वर का नाम जपते हैं हम, जैसे कि राम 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 राम, ये तारने वाला है, ये आपको तारेगा।
बहुत ही सिंपल रेमेडी।
राधे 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 राधे, जय श्री कृष्णा जय श्री कृष्णा जय श्री। इसके लिए पर्टिकुलरली आपको कोई भी किसी भी चीज का संकल्प नहीं लेना, ये आप कभी भी कर सकते हो, अशौच में भी कर सकते हो।
अशौच मतलब?
अशौच मतलब आप नहाए हुए नहीं हो, आपने ब्रश नहीं किया हुआ, आप सो रहे हो, आप लेटे हो, ईश्वर का नाम तो मानसिक रूप से आप कभी भी जप सकते हैं। ये आपको तारने वाला है। प्रभु बड़े या प्रभु का नाम बड़ा, प्रभु का नाम बड़ा, है ना। तो ये आपको तारने वाला है। एक और विद्या होती है जो हम आ, पूरे विधि विधान से करते हैं, जैसे कि दुर्गा सप्तशती का पाठ।
अच्छा।
दुर्गा सप्तशती का पाठ बिना अन्यास, बिना आ, उसके किसी भी मतलब क्रियाओं के आप नहीं कर सकते। उनको करने का एक पूरा तरीका होता है, जैसे कि रुद्राभिषेक, उसको करने का एक पूरा अपना एक तरीका है, न्यास अन्यास सब करना पड़ेगा आपको, तब आप कर सकते हैं, वरना आप नहीं कर सकते।
तो ये जो पंडित आजकल बोलते थे आप दुर्गा सप्तशती का वो पाठ पढ़ लीजिए, तो वो क्या गलत है?
गलत नहीं है, लेकिन उसको करने का अपना एक तरीका होता है, वो तरीका कोई नहीं समझाता।
जी, वो तो बस बोल देते हैं आप अपना मंदिर में बैठ के वो पढ़ लें।
हाँ, तो वही गड़बड़ है ना, आप अधूरा ज्ञान दे रहे हैं, पूरा ज्ञान दीजिए कि वो कैसे किया जाएगा। आपको पता है जब भी हम कोई ऐसा पूजन करते हैं, जैसे दुर्गा सप्तशती की ही बात मैं करती हूँ या मैं शिव जी के किसी भी पाठ की बात करती हूँ आपसे, तो कोई भी जब हम पाठ करते हैं उसको करने से पहले बहुत सारी चीज़ें कराई जाती हैं। जैसे कि आपकी दोनों आँखों को स्पर्श कराया जाता है, माथे को स्पर्श कराया जाता है, चुटिया को स्पर्श किया जाता है, आपके कंधों को स्पर्श किया जाता है, आपके पेट की गुइयाँ इनको स्पर्श किया जाता है, पैरों को स्पर्श किया जाता है, टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ। जब आप वो चीज़ कर रहे हो तो कोई नेगेटिव चीज़ आके आपके ऊपर हार्म ना करे। दुर्गा सप्तशती का कोई पाठ कर रहे हैं या शिव जी का कोई पाठ कर रहे हैं तो पीली सरसों हाथ पे रखाई जाती है, मंत्र का उच्चारण किया जाता है, फिर उसके बाद आ, उसको इस तरीके से मैश करवाया जाता है, एक तरीके से उसको चलाया जाता है, फिर उसके बाद दसों दिशाओं में उसको छिड़क दिया जाता है। वो ये होता है कि दसों दिशाओं से आपको एक तो ऊर्जा प्राप्त हो पॉजिटिव, और नेगेटिव ये कि आपको आ, कोई भी नेगेटिविटी छू ना पाए।
जी।
मतलब दोनों चीजें हैं ना उसके अंदर आपके पास। तो बेसिकली कारण ये है कि प्रोटेक्शन, आपका प्रोटेक्शन होता रहे। तो ये सारी चीजें जो है ना, ये सारी की सारी किसी गुरु के सानिध्य में की जाती है। तो जब कोई गुरु आपको कोई गुरु मंत्र देता है तो वो आपको ये दोनों चीजें मंत्र में देता है। एक वो जो नियम संयम से की जाती है, एक वो जो आप कभी भी कर सकते हो, मतलब आप असोच में भी हो तो भी आप कर सकते हो। मारण क्रिया कोई गुरु आपको सिखाएगा नहीं, कोई नहीं कहता कि आप करो।
जी।
अब व्यक्ति अपने आप वो सीखता है या अपने गुरु से कहता है कि मुझे सिखा दीजिए, तो उसके अंदर यही है कि आप अच्छे कर्म के लिए करोगे तो वो कभी भी आपको दुखी नहीं करेगी, लेकिन अगर आपने गलत कर्म के लिए कर लिया तो वो आपको नहीं, आपके आने वाले जाने कितनी पीढ़ियों को डिस्ट्रॉय कर जाएगी। और ये केवल करने वाले के साथ नहीं है, ये जो करवा रहा है ना उसके साथ भी दिक्कत आती है।
अच्छा।
हाँ, मेरे एक जानकार हैं, मेरे क्लाइंट हैं, उनकी मदर बहुत तंत्र मंत्र और काला जादू और ये सब बहुत ज़्यादा करती थी और नेगेटिव उसमें करती थी, कभी किसी का कर दिया, कभी किसी का कर दिया, कभी किसी का कर दिया। उनकी दो बेटियां, दोनों बेटियों की शादी खराब हो गई, घर में आके बैठ गई। दोनों लड़कों के व्यापार नहीं चल रहे, दोनों लड़कों के व्यापार खराब, मतलब घर की इतनी बुरी स्थिति, इतनी बुरी स्थिति आप सोच नहीं सकते।
तो हम जैसे अगर किसी ने मेरे ऊपर करवा रखा है, मैं आपके पास आता हूँ कि मैम आप चेक कीजिए प्लीज़, आप चेक करते हैं, आपको पता चलता है कि हाँ कुछ है, आप उसके लिए एक रेमेडी ऑब्वियसली करेंगे, तो क्या उसमें आपके ऊपर भी अफेक्ट आ सकता है अगर वो ज़्यादा पावरफुल है तो?
अगर अगर मेरे दिनचर्या, मेरे पूजा पाठ, मेरे अपने मंत्र उच्चारण, <clears throat> सॉरी, मेरा अपना मंत्र उच्चारण, मेरी प्रभु भक्ति, मेरी सात्विकता, मेरा मन, मेरा भाव गलत होगा, मैं अपने आराध्य को लेकर साथ में नहीं चलूंगी। जैसे मैं अपने ठाकुर जी के बिना कुछ नहीं करती, अब आप जानो,
अच्छा।
बहुत क्लियर हूं मैं। आपने सामने वाले को मेरे पास भेजा है, आपने कहा है इसका सॉल्यूशन होगा, आपकी इजाज़त आई है तब मैंने हाथ डाला इस सॉल्यूशन में, तो अब अच्छा बुरा आप देखना, मैं तो सिर्फ आपके कहने पे कर रही हूँ। तब क्या होता है ऐसी कंडीशन में ना आपके ऊपर उस चीज़ की नेगेटिविटी नहीं है।
कई बार ऐसा होता होगा कि जो सामने वाला जो फोर्स है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, या जो भी उसने क्रिया कर रखी है, जो भी उसने djinn है या प्रेत है, जो भी है, वो इतना ज़्यादा पावरफुल है कि आप उससे लड़ तो गए पर लेकिन अब वो आपसे संभल नहीं रहा।
हम्म। तो आपने हाथ ही क्यों डाला?
तो वो वही मैं पूछ रहा हूँ कि उस केस में क्या होगा?
आपको पहले तो अपने आप को जज करना पड़ेगा कि आप किस लेवल पे हैं। अगर आप उस लेवल पे हैं कि आप उस चीज़ से छेड़खानी कर सकते हैं, आप उससे लड़ सकते हैं, तो तो आप लड़िए। अगर आप नहीं कर सकते हैं तो आप ये कह दीजिए कि आप मेरे से किसी बड़े के पास चले जाइए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, आपकी नाक नहीं कट जाएगी।
जैसे डॉक्टर्स, डॉक्टर्स कहते हैं कि दूसरे के पास चले जाओ, वो ज़्यादा स्पेशलिस्ट।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, वो ज़्यादा स्पेशलिस्ट है, उसके पास चले जाओ, वो कर देगा। तो ये तो पहले आपको पता होना चाहिए कि आप कितने लेवल पे उस चीज़ को संभाल सकते हैं या नहीं संभाल सकते। अगर आप उस चीज़ को नहीं संभाल पाए तो वो तो फिर बहुत विनाश का काम कर देती। आपके लिए तो करेगी करेगी, जो करवा रहा है उसके लिए करेगी, और इर्द गिर्द में जो होंगे उनके लिए कर देगी। बहुत सारे हमारे पास ऐसे केस आते हैं जहाँ पर ठाकुर जी हमें साफ मना कर देते हैं कि इस केस में हाथ ही नहीं डालना,
अच्छा,
इस व्यक्ति का काम ही नहीं करना,
चाहे वो कितनी प्रॉब्लम में हो।
चाहे वो कितनी भी प्रॉब्लम में हो, चाहे वो कितना भी पैसा दे रहा हो, हम उसको साफ मना कर देते हैं कि हमें करना ही नहीं है आपका काम, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो उस चीज़ को लेकर आया है ना वो गलत है।
मैम कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप <clears throat> को किसी ने बुलाया घर पे कि आप चेक करिए, हमको ऑब्वियसली थोड़ा बहुत फील हो रहा है, और आप वहाँ गए और जो आपने देखा उससे आपको ही मतलब इतना शौक लगा, या मतलब कई बार ऐसा होता है ना कि आप जाते हैं और आपको ऐसी चीज़ दिख जाती है कि थोड़े से होश से उड़ जाते हैं कि यार ये क्या चल रहा है यहाँ पे, ऐसा कभी हुआ है?
एक्चुअली बच्चा क्या है मैं आपको बहुत क्लियर बताऊं, मेरे साथ मैं हर एक काम ना अपने ठाकुर जी से पूछ कर करती हूँ। मेरे गुरु भी वही हैं, मेरे आराध्य भी वही हैं, और मैंने अपनी ज़िंदगी में इवन आप ये सोचिए मुझे छोटे से छोटी भी कोई चीज़ करनी है ना तो मैं पहले ठाकुर जी की इजाज़त लेती कि मैं करूँ या नहीं करूँ। ये मेरी अपनी पर्सनल उस पर भी मैं अपने ऊपर लागू करती हूँ। अगर मुझे आज एक छोटा सा काम करना है, सपोज बहुत छोटी छोटी चीज़ों के लिए परेशान नहीं करती कि आज वाइट साड़ी पहनूँ कि आज ब्लू पहनूँ, ऐसी हरकतें नहीं करती। लेकिन अगर मुझे कोई चीज़ करनी है तो मैं ज़रूर अपने ठाकुर जी से पूछूंगी कि मैं ये करूँ या नहीं करूँ। अगर मुझे वहाँ से इजाज़त आएगी हाँ करो तो मैं करूँगी, अगर वो कहेंगे नहीं तो मैं नहीं करूँगी। एक टाइम पीरियड था मेरी लाइफ का जब मैं बहुत भूत प्रेत वाले काम लेती थी, बहुत, मतलब आप ये लगा लीजिए मैं महीने के कम से कम दस पंद्रह केसेस उठाती थी। एक ऐसा टाइम आया मेरी लाइफ के अंदर कि ठाकुर जी ने मुझे मना कर दिया कि अब आप नहीं करोगी ये काम। तो उन्होंने मेरे हस्बैंड को इजाज़त दे दी कि आप करोगे।
अच्छा।
हाँ, तो अब ये ये वाला जो डिपार्टमेंट है ये वो संभालते हैं, मैं नहीं संभालती।
अच्छा।
ऐसा कोई एक्सपीरियंस कभी हुआ नहीं कि मैं गई और मुझे एकदम से कुछ दिखा, लेकिन हाँ बहुत सारे ये इंसिडेंट्स मेरे साथ हुए जहाँ मैं तैयारी के साथ गई हूँ कि मेरे को वहाँ मिलना ही है। तो मेरे साथ एक ये आ, हुआ था, मैं लगभग लगभग 2000 आपको नहीं, मैं आपको बता रही हूँ 1995 की बात, 1995 की बात बता रही हूँ। मैं बहुत छोटी थी उस वक्त। मेरी ही बेस्ट फ्रेंड, मेरी सबसे अच्छी फ्रेंड थी, उसके सिस्टर की शादी का वो कार्ड लेकर आई घर पे और बोला कि ये शादी है, तुझे ज़रूर आना है विद फैमिली, मम्मी वगैरह सबको लेके। और वो कार्ड मेरे सामने आया और मैंने ठाकुर जी ने दिखाया, मैंने कहा ये शादी नहीं होगी तेरी। डेढ़ दो महीने बाद पता चलता है जी वो शादी नहीं हुई।
अच्छा।
हाँ, वो शादी नहीं हुई। तो उनके फैमिली वाले मेरे से मिलने आए, मैं स्कूल से आई, देखा तो सब बैठे हुए थे। मैंने कहा क्या हो गया? तो बोले वो शादी नहीं हुई, तुम्हें कैसे पता कि वो शादी नहीं होगी? तो मैंने उनको बताया कि ऐसे ऐसे ठाकुर जी ने बताया और प्रॉब्लम जो है ना वो आपकी बेटी के साथ है, उसकी शादी होगी ही नहीं जब तक वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाती। तो उन्होंने कहा क्या प्रॉब्लम है? तो पता लगा उनके साथ एक djinn है और वो djinn शादी होने ही नहीं देता उसकी।
अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि अब इसका सॉल्यूशन क्या है? अब आप सोचिए, मैं बहुत छोटे स्कूल की बात बता रही हूँ आपको। तो मैंने उनसे वही कहा कि मैं ठाकुर जी से पूछ के बताऊँ। बस एक बहुत अच्छी चीज़ मेरे साथ ये रही है कि मेरे पूरे परिवार में हमारी बहुत सारी पीढ़ियों से यही काम होता आ रहा है,
अच्छा, मतलब आपकी पूरी जनरेशन से ही।
जनरेशन यही काम कर रही है। आपने देखा मेरी डॉटर वो भी कर रही है।
जी।
तो पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफ़र है चीज़ें। तो जब मैंने घर में डिस्कस किया तो सबने बड़ों ने बोला कि ऐसे ऐसे करके क्रिया करी जाती है और इससे ये चीज़ ख़त्म हो सकती है, हो जाएगी ख़त्म करके। तो <clears throat> करने गए, बड़े थे साथ में, उनका हाथ था, उनके सानिध्य में करने जा रहे थे। अंदर घुसते ही, मतलब आप ये लगाइए एक कदम हमने अंदर रखा है और उसके बाद जो चीज़ें हमारे साथ होना स्टार्ट हुई हैं, हम सोच नहीं सकते। आज भी कभी वो चीज़ याद आ जाती है ना तो रूह कांप जाती है कि हमने उस दिन बर्दाश्त कैसे करा वो सब। आपस में हम जितने लोग गए थे ना, सब एक दूसरे का गला दबाने पे लगे हुए थे।
अच्छा।
हम अपने कंट्रोल में नहीं थे, लेकिन सबको पता था कि ऐसी चीज़ें होनी हैं, तो कुछ ना कुछ धारण करा हुआ था या अंदर ही अंदर मंत्र उच्चारण कर रहे थे। वो माइंड को तो कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो आपकी आत्मा को कंट्रोल नहीं कर पाते। तो आत्मा से ये योग होता है, योग का एक चरण होता है। इस चरण पे ही आप जाकर अपने माइंड और अपनी आत्मा के बीच में आप एक डिफरेंस कर पाते हो। तो वहाँ पर जितने भी बड़े लोग थे उन्होंने सबने अपने ऊपर कंट्रोल किया, चीज़ों को साधा, साध के नॉर्मल करा, फिर उसको बैठाया, उससे पूछा तुझे क्या चाहिए, तो उसने साफ बोला कि मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसके साथ रहूँगा, ये मेरी पत्नी है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, किसी और की हो ही नहीं सकती, जो जो बीच में आएगा मैं सबको मार दूंगा।
तो वो बोल क्या किसी के थ्रू बोल रहा था?
वो उसी लड़की के अंदर से बोल रहा था।
अच्छा।
हाँ, उसी लड़की के अंदर से बोल रहा था। और फिर बहुत दिन प्रोसेस चला, करीबन सात आठ महीने प्रोसेस चला इस चीज़ का, तब जाकर वो हटा।
बहुत डेंजरस।
बहुत डेंजरस, मैंने तो बहुत डेंजरस डेंजरस अपनी लाइफ के अंदर चीज़ें देखी हैं।
कभी ऐसा हुआ है मैम कि चीज़ें इधर से उधर जा रही हैं?
उड़ रही हैं हवा में, बहुत अक्सर करते हैं ऐसे लोग, अक्सर करते हैं।
हाँ जी जी।
मैं कह रही हूँ ना, जो फिल्में बनाते हैं वो कहानियाँ या काल्पनिक नहीं होती, वो बहुत रिसर्च करके आते हैं। सच में वो लोग बहुत रिसर्च करते हैं, तब वो किसी चीज़ को आपके सामने पेश करते हैं, उसमें से सत्यापित ही होती हैं चीज़ें।
कहीं ना कहीं से तो सुनी होती हैं या कुछ घटा हुआ होता है तभी आदमी बनाता है ऐसे, नहीं तो ऐसी सोच कैसे आ सकती है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपने देखा ऐसी चीज़ें उड़ती हुई हैं?
चीज़ें उड़ती हुई देखे, इंसान उड़ते हुए देखे।
हाँ।
हाँ, जिनके अंदर होता है वो एकदम से ऐसे से ऐसे गायब हो जाता है। बहुत अजीब अजीब चीज़ें होती हैं, बहुत अजीब अजीब।
मुझे आज रात को नींद नहीं आने वाली। तो मैं
यही सबसे बड़ी क्रिया है, इसको हमेशा ध्यान रखिएगा। इन चीज़ों को कभी भी अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, ये आपसे ज़्यादा डरपोक होते हैं। इन्हें अगर किसी से डर लगता है ना तो वो हम ही होते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, हम इनसे इतने भयभीत हो जाते हैं कि ये हम पर हावी होने लगे।
ये मैंने कहीं सुना भी है कि ये दिखते भी उसी को है जिनको इनसे डर नहीं लगता।
नहीं, दिखाई तो ये और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको दिखाई दे जाते हैं, लेकिन आप इन इनके आगे कभी भी ना अपने आप को ऐसे मत दिखाइए कि हम कमज़ोर हैं। आपने अगर अपने आप को स्ट्रांग दिखा दिया,
बहुत डिफिकल्ट काम है। आप जैसे मेरे सामने अगर चलते फिरते कोई djinn या भूत प्रेत आ जाए,
करें आप, हाँ करो,
ये ये भी लाइव, ये ये हमारा कैमरामैन कह रहा है कि ये करना चाहता
मैं हर चीज़ का लाइव करने को तैयार हूँ। हाँ तो मैं तो तैयार हूँ, आप बोलिए।
तो करते हैं इसको भी लाइव। पुनर्जन्म का भी लाइव हमें करना है।
लाइट्स वगैरह नहीं होंगी, हमें एक रियल जगह पे जाना होगा, ठीक है, और बहुत आपको तरीके से शूट करना होगा क्योंकि वो दिखेंगे नहीं, आप सिर्फ उनकी आवाज़ रिकॉर्ड कर पाएंगे।
या फील, एनर्जी फील।
फील तो डेफिनेटली आप फील करेंगे, आपका प्रोटेक्शन मैं आपको करके दूंगी पूरा का पूरा।
हाँ, कहीं ऐसा ना हो ना कि हम लोग जा रहे हैं फिर वो हमारे साथ ही।
अरे आप आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, ठाकुर जी से बड़ी कोई पावर नहीं है इस दुनिया के अंदर। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको करके दूंगी, लेकिन लेकिन वो चीज़ आपकी इस तरह कैमरे पे नहीं आएगी।
जी बिल्कुल,
आप आवाज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप वहाँ की जो अभी आपने कहा, आप वहाँ की जो चीज़ें हैं ना, वो, वो पूरा एटमॉस्फेयर चेंज हो जाएगा, बहुत सारी चीज़ें बदल जाएंगी, तो आपको पता लगेगा कि हाँ कुछ है आसपास, कुछ है चल रहा है।
ये तो करना पड़ेगा।
I am ready.
मैम ये बताइए, ये भूत प्रेत पिशाच जो आपने, ये तो तीन मेन जो है जो हमें उसके थ्रू पता है, अपना हनुमान चालीसा के थ्रू, भूत भूत प्रेत निष पिशाच निकल।
भूत प्रेत पिशाच डाकनी शाकनी पिशाचनी डायन, है ना, और फिर उसके बाद ब्रह्म राक्षस, इसके अंदर एक और होते हैं चमरदे, जो बहुत कम लोग जानते
तो मैम ये क्या है, ये ये आत्माएं ही होती हैं या ये अलग ही स्पीशीज है?
हैं। ये फिर हम अपने पुराने वाले उस पर आ जाते हैं। ये अकॉर्डिंग टू योर कर्मास आपको मिलता है, ये योनि मिलती है।
अच्छा अच्छा, ये भी एक योनि है।
हाँ हाँ, ये योनि है।
अच्छा, मुझे लगा जैसे मेरी किसी की डेथ हो गई तो उसकी जो आत्मा है वो भूत बन गई, या ये योनि है, अलग ही चीज़ है ये।
हाँ हाँ हाँ, तो आपको आपकी,
अच्छा, ये ड- किसी को नहीं पता होगा, ये हम मुझे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ, किसी को नहीं पता होगा ये बात कि ये योनि है। मतलब हम लोग तो ये सोचते हैं किसी की डेथ हुई है, उसकी आत्मा को शांति नहीं मिली, वो भूत प्रेत बन गया, हम यही सोचते हैं सब लोग। तुझे पता था? तो ये योनि है।
हाँ, तो ये भी तो आपकी एक आ, कुछ चीज़ें अधूरी रह गई उसकी वजह से आपको मिली ना। तो ये लोग कहते हैं कि अब हर किसी के तो डिज़ायर्स ऐसे तो वो अनकम्प्लीट रह जाती हैं, ऐसा नहीं होता। कोई बहुत अच्छा कर्म करा हुआ व्यक्ति, जैसे कि ब्रह्म राक्षस के बारे में बताती हूँ। ब्रह्म राक्षस वही होते हैं जो बहुत प्रखांड पंडित होता है, लेकिन उसने अपने जीवन के अंदर बहुत ऐसी चीज़ें कर ली जो नहीं करनी चाहिए थी, अपने ज्ञान का उपयोग अच्छे से नहीं करा, जो तांत्रिक वाली कैटेगरी आ रही है आपकी, वो कहीं ना कहीं वहीं आ जाती है। या उसने बहुत मेहनत करी, उसने सब बहुत अच्छे से किया, लेकिन उसको उसके हिसाब से रिजल्ट नहीं मिला, तो एक एक अंदर एक डिज़ायर आपकी रह गई, फिर आपकी मुक्ति उस तरीके से नहीं हो पाई। बहुत सारी चीज़ों का ना उसके अंदर कंट्रीब्यूशन होता है, तब जाकर वो व्यक्ति वैसा बन जाता है। जैसे कि मैं आपको जो बता रही थी अभी चमरदेव के बारे में, तो ऐसा एक रियल इंसिडेंट है हमारे साथ, मैंने मतलब अपने ही उस पर देखा है, मेरे हस्बैंड के साथ हुआ है।
उनके गांव में कोई था, आ, शादी का माहौल चल रहा था और वहाँ पर उसकी डेथ हो गई। और सबने ना मतलब उस चीज़ को अवॉइड करके कि बारात आने वाली है, तुम पहले उसको देखो, वो सारी चीज़ें करो करके उसको अवॉइड करके और सब अपने अपने उस पर लग गए कि बाद में शादी हो जाएगी उसके बाद देखेंगे करके। तो वो इतना नेगेटिव हो गया उस चीज़ से या उस चीज़ से इतना बिगड़ गया वो, क्योंकि आत्मा बहुत देर तक वहीं सराउंडिंग में घूमती है, तो उसने एक विकराल रूप धारण कर लिया।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर वो लोगों पर आने लगा, लोगों के साथ चलने लगा और वो इतना भयंकर था, इतना भयंकर था। जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो चीज़ें होती हैं गंगा जी पार नहीं कर पाती आसानी से, <clears throat> गंगा जी को वरदान है वो इन चीज़ों को खींच लेते, पर वो इतना पावरफुल था कि वो वो भी पार कर गया। अच्छा, फिर इनकी वहाँ जाने के बाद जो भी ये आ, उसमें आ जाते हैं, भूत बन गए, प्रेत बन गए या जो बन गए, फिर ये शक्तियाँ खींचते हैं लोगों से।
अच्छा।
जैसे कुछ होते हैं जिनका नाम आप बार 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 पुकारोगे, सपोज कोई सुनील नाम का व्यक्ति था, वो चला गया, अब आप बार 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 जब उसकी बात करोगे या बार बार बोलोगे सुनील सुनील सुनील, वो उसको ताकत मिलेगी उस चीज़। या वो क्या करते हैं, आत्माओं का एक समूह बनाते चले जाते हैं। जैसे कोई व्यक्ति मरा, उसका कोई क्रियाकलाप नहीं हुआ, उसकी कोई चीज़ हो, तो उसने उसकी आत्मा चुरा ली, अब उसकी आत्मा को अपनी अपने साथ बांध लिया, अपना सेवक बना के, तो वो तो राजा बनता चला गया, प्रधान बनता चला गया, और उसके पास एक सेना खड़ी हो गई ऐसी आत्माओं की, तो उसके अंदर ताकत बहुत बढ़ जाती है, फिर उसको हराना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इस तरीके से ना इनके अलग अलग तरीके हैं। कुछ चीज़ों से ताकतवर बनते हैं, जैसे कुछ लड़कियां संभोग करके उनसे उनकी ताकत बढ़ती है। पिशाच ज़्यादातर वही होते हैं, उनकी ताकत उसी तरीके से बढ़ती है। और कुछ होते हैं जो मदिरा मांगते हैं, मांस मांगते हैं, उन चीज़ों से उनकी ताकत बढ़ती है। तो बहुत अलग अलग तरीके हैं इन सब चीज़ों के ना, बहुत एक अपने आप में फुल चैप्टर है, तो इसके ऊपर आप अलग से एक पॉडकास्ट बनाइए।
जी। तो मैम ये अभी हम लोग बात कर रहे थे, तो इसका एक और <clears throat> black magic का ही एक पार्ट है vashikaran। मतलब आप किसी के ऊपर पूरी तरीके से कब्जा करके और उसको <clears throat> आप जो बोलेंगे या जो आप चाहेंगे वो करेगा।
बस
क्या वो होता है वाकई में?
मैं vashikaran स्पेशलिस्ट हूँ ऐसा लोग कहते हैं, क्योंकि मैं vashikaran के ऊपर बहुत वीडियोस बनाती हूँ।
अच्छा।
हाँ, देखिए, मैंने आपको बताया कोई भी जो विद्या है या क्रिया है वो गलत नहीं होती अगर आप उसको सही तरीके से सही उद्देश्य से यूज़ करते हैं तो। जैसे कि vashikaran कुछ लोगों के लिए सही माना गया है, पत्नी अगर पति पे करे, पति अगर पत्नी पे करे, तो vashikaran अच्छा माना गया है। क्योंकि vashikaran क्या है? आकर्षण, दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करना।
हम्म।
तो पति पत्नी तो वैसे ही एक दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं, तो वो अगर कोई क्रिया करके या कोई पूजा करके या किसी तरह किसी काम को करके अगर वो आकर्षित कर रहे हैं तो कोई गलत बात नहीं है, अच्छी चीज़ है, करना चाहिए।
मजबूती रहनी चाहिए रिलेशनशिप में, दोनों एक दूसरे के बंध के रहने चाहिए, मैं मानती हूँ ऐसा। तो सात्विक तरीके से vashikaran करिए, इलायची से, लौंग से, नींबू से, चीनी से, नमक से, इन चीज़ों से vashikaran करिए जिसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट भी ना आए, आपका रिश्ता भी मजबूत हो जाए और आपको उसका कोई हार्म भी ना हो। और vashikaran स्पेशलिस्ट सबसे बड़े जो है वो हमारे ठाकुर जी हैं।
जी। उन्होंने तो पूरी दुनिया को ही कंट्रोल कर रहे हैं।
भाई कंट्रोल कर रखा है, सबको वशीभूत कर रखा है। और आप ये देखिए कि आप कुछ भी देख लीजिए उनका, आप उनके नाक की एक नथ देख लीजिए, आप उनकी ठोड़ी पे लगा हुआ एक हीरा देख लीजिए, पैर, आँख, नाक, हाथ, वो तो सब बहुत दूर की बात है, आप उनकी एक बांसुरी ही देख लीजिए और आप मंत्रमुग्ध। और वहाँ तो रिवर्स और चलता है। वो ऐसे vashikaran स्पेशलिस्ट हैं जो आपको तो वश में कर ही रहे हैं, खुद भी वश में हो जाते हैं, तुरंत वशीभूत हैं भक्त के। आप प्यार से देख तो लो, चल दिया आपके साथ। बहुत इंसिडेंट्स हैं।
हाँ, मैंने सुना है वो वहाँ पे वृंदावन में वो पर्दा इसीलिए लगा देते हैं हर थोड़ी देर में कि वो भगवान साथ ही चले जाते
मेरे आराध्य देव गोविंद देव जी जयपुर के हैं, मेरे आराध्य हैं, मेरे गुरु हैं। मैंने जो आज तक अपने जीवन में पाया है उन्हीं से पाया है, उनके साथ भी।
अच्छा।
हाँ, और बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं ठाकुर जी के जहाँ वो चल दिया हाथ पकड़ कर साथ में, पीछे से आप बैठे रहो टाटा बाय बाय ऐसा। तो देखिए vashikaran जो है अगर अच्छे उद्देश्य से किया जाता है, vashikaran होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, थाउजेंड परसेंट होता है। अगर कहीं तक गिनती जाती है मैं वहां तक गारंटी देती हूँ कि vashikaran होता है, पर उद्देश्य अच्छा होना चाहिए। पर गलत उद्देश्य, जैसे आजकल हमारे पास कॉल्स आती जब वो देखते हैं कि हमने vashikaran के ऊपर बगल वाली आंटी को पटाना है, फलाने भाभी को वश में करना है, उस लड़की को मेरा बना दो, ये सब गलत है, ये बहुत गलत है कि आप किसी सिर्फ अपने भोग के लिए, अपने वासना को पूरी करने के लिए, अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए आप किसी के साथ इस तरह का क्रियाकलाप करेंगे, ठाकुर जी आपको क्या आपकी किसी भी पीढ़ी को कभी भी माफ नहीं कर पाएंगे। बहुत गलत चीज़ें होती, नहीं करनी चाहिए।
थैंक यू सो मच, आप आए, आपने इतनी मुझे बातें तो मेरे पास अभी भी और भी ऑन, अगर हम लोग चाहें तो मैं दो घंटे आपके साथ और बात कर सकता हूँ, क्योंकि ये बहुत मेरा खुद का फेवरेट टॉपिक है। जैसे अभी मैं अघोरियों के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ, मैं तांत्रिक क्या होते हैं, तांत्रिक और अघोरियों में क्या फ़र्क होता है, अघोर जो पंथ है वो या प्रथा है वो कैसे होती है, उस सब के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ। तो होपफुली कि आप वापस आएंगी, हम लोग दोबारा से एक और पॉडकास्ट करेंगे।
बिल्कुल आऊँगी, अभी तो आपके साथ लाइव मुझे करना है, तो लाइव करना है।
आपके साथ मेरे साथ लाइव हो, दो दो लाइव करने हैं आपको, दो लाइव करने हैं, तो हम लोग बिल्कुल करेंगे। एंड होपफुली आपको भी उतना ही मज़ा आएगा ये पॉडकास्ट जब भी हम लोग लाइव करेंगे, आपको देखने में मज़ा आएगा, आपको सुनने में मज़ा आएगा। और प्लीज़ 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 अगर आपको मज़ा आए तो ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नहीं तो फिर मैं मैम से बात करता हूँ, vashikaran करके आपसे ज़बरदस्ती सब्सक्राइब करवाया जा सकता है।
शेयर भी ज़रूर करिएगा,
हाँ जी, शेयर भी ज़रूर कीजिएगा मैम को।
क्योंकि आ, हमारा एक शेयर जो होता है वो पता नहीं किसकी ज़िंदगी कब बना जाता है। देखिए मैं आपको जाते जाते छोटी सी बात बताती हूँ। मैं पॉडकास्ट कभी नहीं करना चाहती थी, कभी भी नहीं, क्योंकि मैं अपने चैनल से ही बहुत संतुष्ट थी और मेरे बच्चे मुझे बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा। आप मतलब मेरे को, मेरे जितने भी बच्चे हैं मेरे अपने चैनल के, वो सब माँ कहते हैं।
जी।
तो आप सोचिए कि उनका और मेरा रिश्ता कैसा है। मैंने उनको आज तक कभी नहीं देखा होगा, सबको तो थोड़े बहुत तो फिर भी मिले होंगे, लेकिन फिर भी वो मेरे पास माँ कहते हुए ही आते हैं। तो एक बहुत अटूट रिश्ता है हमारा। तो मैं पॉडकास्ट नहीं करना चाहती थी। अचानक से एक दिन आ, ऐसे ही किसी का मेरे पास ऑफ़र आया, तो मैंने ठाकुर जी के सामने, मैंने कहा ना मैं हर चीज़ उनसे पूछ के करती हूँ, तो मैंने एक अर्जी लगाई। तो ठाकुर जी ने मुझे ऐसा बोला कि तू जा, पता नहीं शायद कोई ऐसा हो जिसका कोई कार्य हो जो वहाँ जाकर तेरे थ्रू बन जाए। अगर तुझे एक व्यक्ति भी देखता है और एक व्यक्ति तुझ पे भरोसा कर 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 लेता है वो काम और उससे उसकी ज़िंदगी पलट जाती है, तो तेरा जाना सार्थक है। तो मुझे लगा हाँ सही बात है। तो आज तक मैंने कभी किसी को नहीं कहा, आज मैं पहली बार कहती हूँ, पता नहीं आपके शेयर करने से किस एक व्यक्ति की ज़िंदगी में क्या बदलाव आ जाए, क्या पॉजिटिविटी आ जाए, और पता नहीं वो किस नेगेटिविटी से बाहर निकल जाए, तो उसका पुण्य भी आपको प्राप्त हो। कहीं ना कहीं आप भी उसके पात्र होंगे और आपकी भी लाइफ का एक कर्मा, कोई बुरा कर्मा इस चीज़ से कट सकता है।
फिर घूम के हम वही जन्मों के उस पर आ गए हैं। आपका एक शेयर नेक्स्ट जन्म में आपका लाइफ ठीक कर सकता है।
<laughs> और ना जाने आपके अगले जन्म में आपको अच्छा यूट्यूबर बना दे।
जी बिल्कुल। तो देखते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए and thank you so much for watching. Stay healthy, stay safe.
जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्ण।